हाय एवरीवन, नमस्ते। तो आज हम बनाने जा रहे हैं राजस्थान की सुप्रसिद्ध सब्जी, सांगरी की सब्जी, जो कि देश और विदेश सभी जगह बहुत पसंद की जाती है। तो मेरी वीडियो पर बने रहें, गुणों की खान होती है ये सब्जी। तो मैंने ली है एक कटोरी यहाँ पर सांगरी और इसे तीन चार बार पानी से धो लेंगे ताकि इसकी मिट्टी जो है वो निकल जाए और फिर इसे चार घंटे के लिए भिगो देंगे। ये हमारी सांगरी भीग चुकी है। देखिए इसका कलर जो है हरा हो गया है सांगरी का। अब आप चाहें तो इसे इसी पानी में उबाल लें या फिर इस पानी को निकाल दें और दूसरा पानी कढ़ाई में चढ़ा दें। ये स्ट्रेनर की सहायता से मैंने पानी निकाल दिया है और अब मैं इसे उबालूंगी। ये मैंने पानी चढ़ा दिया था और ये सांगरी डाल दी है और इसे सिर्फ चार मिनट के या पाँच मिनट के लिए ही उबालेंगे, ज़्यादा देर नहीं उबालेंगे क्योंकि हमारी सांगरी जो है वो पहले से ही गली हुई है। और ये ढक्कन लगा दिया है मैंने। इस सांगरी की सब्ज़ी के लिए हमें चाहिए आधा कटोरी दही, काजू, डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, नमक स्वादानुसार और डेढ़ चम्मच लाल मिर्च और किशमिश। ये हम दही के अंदर हम इन मसालों को ऐड करेंगे। अब ये इस तरह से सारे मसाले सूखे हम डाल देंगे इस और चम्मच की सहायता से इन्हें अच्छे से मिला मिला लेंगे। राजस्थान की सब बहुत ही ज़्यादा चाव से खाई जाने वाली सब्जी है ये और शादी ब्याह हर फंक्शन में इसे बनाया जाता है। आजकल तो सांगरी की सब्जी जो है वो शान हो गई है, जहाँ देखो वहाँ हर फंक्शन में इसे इस्तेमाल किया जाता है। आप भी इसे ज़रूर बनाकर खाइएगा, गुणों से युक्त होती है, औषधीय सब्जी है ये। ये दही में हमने सारे मसाले डालकर और इसे फेंट लिया अच्छे से चम्मच की सहायता से। अब इसे हम 10 मिनट के लिए रख देंगे ताकि सारे मसाले हैं वो इसके अंदर अच्छे से मिल जाए। ये हमारी सांगरी रेडी हो चुकी है। ये देखिए गल चुकी है, ये देखिए, है ना। अब इस पानी को हम जो है फेंकेंगे नहीं, जब जब सब्जी को बनाने के लिए पानी की आवश्यकता होगी इसी पानी का इस्तेमाल करेंगे। ये कढ़ाई चढ़ा दी है हमने और इसमें जीरा डाल दिया है। तेल थोड़ा ज़्यादा चाहिए होता है इसलिए ज़्यादा डाला है सांगरी में।
अब हम डालेंगे इसमें हींग। गैस को कम करके डालेंगे ताकि जले नहीं। हरी मिर्च डालेंगे, सॉरी लाल मिर्च। इससे स्वाद बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। ये हरी मिर्च लिए मैंने दो और इसे बड़े बड़े पीस में काटा है। इसी तरह प्याज भी बड़े बड़े पीस में ही काटेंगे और बहुत ज़्यादा नहीं भुनेंगे इनको। ये हो चुके हैं हमारे प्याज और अब हम इसमें जो दही में मसाले हमने मिलाए थे वो डाल देंगे। अब हम वही पानी इस्तेमाल करेंगे sangri का जो हमने उबाला था, sangri को उबालने के लिए काम में लिया था। ये इस तरह से अब चम्मच की सहायता से हम इन्हें अच्छे से मिलाएंगे। ये इस तरह से कुछ देर के लिए चलाएंगे ताकि दही फटे नहीं। और अब इसे हम ढक देंगे मसालों को पकने के लिए। मसाले पक रहे हैं हमारे। ये देखिए अभी भी, अभी पूरी तरह से पके नहीं हैं। फिर से ढक दिया हमने इसे और करीब पाँच छः मिनट के लिए इसे इन्हें पकाएंगे। ये हिलाते रहेंगे हम इस तरह से। देखिए ये अब हमारे मसाले जो है वो पक चुके हैं। अब हमने इसमें डाल दी है sangri और इन्हें चम्मच की सहायता से अच्छे से मिला लेंगे सारे मसालों के अंदर। अब हम इसमें डालेंगे काजू, किशमिश। ये दोनों चीज़ें इस sangri का स्वाद ही बढ़ा देती है। अगर नहीं हो तो स्किप कर सकते हैं, पर अगर हो तो ज़रूर डालें, बहुत ही अच्छी बनती है इससे सब्जी। शाही सांगरी की सब्जी बनाई है हमने, तो इन चीज़ों की ज़रूरत होगी ही। अब हमने ढक्कन ढक दिया है और करीब सात आठ मिनट के बाद हम इसे संभाल रहे हैं। हमारी अभी भी थोड़ा सा पानी है इसके अंदर, तो हमने फिर से ढक दिया है इसे। इस सब्जी में पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए, तभी ये सब्जी अच्छी बनती है। ये अब हमारी सब्जी रेडी है। तो अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें। Thank you for watching.